गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः विषय विज्ञान पार्ट चार, वस्तुओं के समूह बनाना part 2. पार्ट के पार्ट वन में हमने पढ़ा था कि वस्तुएँ विभिन्न प्रकार की होती है और कई प्रकार की वस्तुएँ वो निर्मित करती है। इस प्रकार से कई प्रकार के पदार्थ विभिन्न प्रकार की वस्तुओं के निर्माण करते हैं और एक वस्तु विभिन्न प्रकार के पदार्थों से निर्मित हो सकती है। पिछले अध्ययन बिंदु में हमने पदार्थों के गुण, दिखावट और कठोरता के बारे में पढ़ा था। अगला पदार्थ का गुण है विलयता अथवा अविलयता। आइए इसको हम एक क्रियाकलाप के द्वारा समझने की कोशिश करें। कुछ ठोस पदार्थ जैसे चीनी, नमक, चौक पाउडर, बालू तथा लकड़ी के बुरादे के नमूने को एकत्र करेंगे। कांच के पाँच गिलास लेंगे। प्रत्येक गिलास में लगभग दो तिहाई भाग जल भरेंगे। पहले गिलास में कुछ मात्रा में चम्मच भरकर चीनी, दूसरे में नमक तथा इसी प्रकार शेष गिलासों में अन्य पदार्थ मिलाएँगे। प्रत्येक गिलास की अंतर्वस्तु को चम्मच से विलोडित यानी कि हिलाने की कोशिश करेंगे। कुछ मिनट तक प्रतीक्षा करेंगे, प्रेक्षण करेंगे और पता लगाएँगे कि जल में मिलाए गए पदार्थों का क्या होता है और इससे एक सारणी निर्मित करेंगे। चित्र में दो बीकर में जल में कुछ पदार्थों को घोला गया है, जिससे प्रदर्शित होता है कि जल में कौन सा पदार्थ घुलता है और कौन सा नहीं। पदार्थों के प्रेक्षणों पर आधारित जो सारणी निर्मित करेंगे वो इस प्रकार है। विभिन्न प्रकार के ठोस पदार्थ जिनको जल में मिश्रित किया जाना है। पहला पदार्थ है नमक, जो जल में लुप्त होता है नहीं, तो नमक को यदि हम जल में घोले तो पूर्णतः लुप्त हो जाता है। उसी प्रकार से चीनी को जल में घोलने पर भी वो पूर्णतः लुप्त हो जाती है। बालू रेत को जिसको यदि जल में घोला जाए तो वो लुप्त नहीं होती है। इसी प्रकार से चौक पाउडर भी जल में पूर्णतः लुप्त नहीं होता है और लकड़ी का बुरादा भी लुप्त नहीं होता है। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि जल में कुछ पदार्थ तो पूर्णतः विलय हो जाते हैं जिनको हम बाद में नहीं देख सकते और कुछ पदार्थ जल में अविलय बने रहते हैं। इस प्रकार हम देखेंगे कि कुछ पदार्थ जल में पूर्णतया लुप्त हो गए हैं, अर्थात घुल गए हैं, विलीन हो गए हैं। अतः हम यह कह सकते हैं कि ये पदार्थ जल में विलय हैं। अन्य पदार्थ जल के साथ मिश्रित नहीं होते हैं तथा काफी समय तक गिलास में विलोडित करने पर भी जल में लुप्त नहीं होते। ये पदार्थ जल में अविलय होते हैं। अर्थात विलय पदार्थों के उदाहरण हो जाएँगे नमक और शक्कर, और अविलय पदार्थों के हो जाएँगे रेत और लकड़ी का बुरादा। चूँकि जल बहुत से पदार्थों को विलीन कर सकता है, इसीलिए हमारे शरीर के प्रकार्यों में इसके एक महत्वपूर्ण भूमिका है। क्या द्रव भी जल में विलीन हो जाते हैं? आइए इसको एक क्रियाकलाप की सहायता से समझने की कोशिश करें। सिरका, नींबू का रस, सरसों का तेल अथवा नारियल का तेल, मिट्टी का तेल अथवा अन्य किसी द्रव के नमूने एकत्र करेंगे। कांच का एक गिलास लेंगे, इसे आधा जल से भर लेंगे। अब इसमें चम्मच भरकर कोई द्रव मिलाएँगे और भली भांति विलोडित यानी कि हिलाने की कोशिश करेंगे। इसे पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे। प्रेक्षण करेंगे कि क्या द्रव जल के साथ मिश्रित हो जाता है।
चित्र में दो बीकर में कुछ द्रवों को घोला गया है, जिसमें ए में जो द्रव है वो जल में भली भांति मिश्रित हो गए हैं और बी में जो द्रव मिश्रित किए गए हैं वो जल में मिश्रित नहीं हुए हैं। जितने अधिक अन्य द्रव आपको उपलब्ध हो सके उन सभी के साथ इस प्रयोग को दोहराकर इसकी एक सारणी निर्मित करेंगे। हम यह देखते हैं कि कुछ द्रव जल में पूर्णतः मिश्रित हो जाते हैं, कुछ अन्य द्रव जल में मिश्रित नहीं होते हैं और कुछ समय तक ऐसे ही छोड़ देने पर अपनी पृथक परत बना लेते हैं। कुछ सामान्य द्रवों की जल में विलयता की हमने सारणी निर्मित की है, जैसे सिरका जो भलीभांति जल में मिश्रित हो जाता है, नींबू का रस वो भी भलीभांति जल में मिश्रित हो जाता है, सरसों का तेल जिसका घनत्व पानी के घनत्व से अलग होता है इसीलिए वो जल में मिश्रित नहीं हो पाता है। इसी प्रकार से नारियल का तेल मिश्रित नहीं होता है और केरोसिन भी मिश्रित जल में नहीं हो पाता है। इस प्रकार हमने देखा कि द्रव भी विभिन्न प्रकार के होते हैं, जो कुछ तो जल में विलय होते हैं और कुछ जल में अविलय होते हैं। इस प्रकार जल में विलयता के आधार पर हम पदार्थों को विलय और अविलय पदार्थों में अलग कर सकते हैं। इसी प्रकार द्रव के साथ यदि हम गैसों की विलयता देखें, कुछ गैसें जल में विलय हैं जबकि अन्य नहीं। सामान्यतः जल में कुछ गैसें थोड़ी मात्रा में विलीन होती है। उदाहरण के लिए जल में विलीन ऑक्सीजन गैस जल में रहने वाले जंतु एवं पादपों की उत्तरजीविता के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। वस्तुओं का अगला गुण है वस्तुएँ जल में तैर अथवा डूब सकती है, अर्थात कुछ वस्तुएँ वस्तु जल में तैरती है और कुछ वस्तुएँ जल में डूब जाती है। इसको हम एक क्रियाकलाप की सहायता से समझेंगे। जल में अविलय ठोस जल से पृथक हो जाते हैं और कुछ द्रवों के साथ भी हम ऐसा ही देखेंगे। इनमें से कुछ पदार्थ जो जल में मिश्रित नहीं हो पाए वे जल के पृष्ठ पर आकर तैरने लगेंगे। इस चित्र में बीकर में जल को दो तिहाई रूप से भरा गया है और उसमें कुछ वस्तुओं को डाला गया है, जिसमें भारी चीजें जैसे चाबी, सिक्के वो पानी में डूब गए हैं, जबकि पत्ती, लकड़ी का गुट्टा आदि पानी पर तैरते हुए दिखाई दे रहे हैं। हम ऐसे बहुत से उदाहरण देखते हैं जिनमें पदार्थ जल में तैरते रहते हैं अथवा डूब जाते हैं, जैसा अभी चित्र में प्रदर्शित किया था। किसी तालाब की सतह पर गिरी सूखी पत्तियाँ व कंकड़ जो आप इसी तालाब में फेंक देते हैं, शहद की कुछ बूंदें जिन्हें आप गिलास के जल में डालते हैं, क्या आपने कभी सोचा है इन सब का क्या होता है? आइए विचार करें। विद्यार्थी जिसका नाम बूझो है वो भी यह जानना चाहता है कि जल में तैरने वाले तथा जल में डूबने वाले पदार्थों के पांच-पांच उदाहरण दें और अन्य द्रव जैसे तेल में यही पदार्थ तैरते हैं अथवा डूब जाते हैं, इसे देखने के लिए हम परीक्षण करें। इस प्रकार जल में विलय तैरते हैं अथवा डूब जाते हैं के आधार पर ही हम पदार्थों को अलग-अलग विभेदित कर सकते हैं जो उनके घनत्व के आधार पर पृथक कर होते हैं। जैसे भारी वस्तुएँ जल में डूब जाएगी और हल्की वस्तुएँ पानी की सतह पर तैरेगी।
पदार्थों का अगला गुण है पारदर्शिता। आपने लुका छुपी का खेल खेला होगा। उन स्थानों के बारे में विचार करें जहाँ आप खेलते समय छिपना चाहेंगे, ताकि आप दूसरों को दिखाई न दें। इन स्थानों को ही आपने क्यों चुना? क्या आपने शीशे की खिड़की के पीछे छिपने का प्रयास किया है? स्पष्ट रूप से नहीं, क्योंकि ऐसा करने पर आपका मित्र शीशे से देखकर आपको पता लगा लेगा। उन पदार्थों अथवा सामग्रियों जिनसे होकर वस्तुओं को देखा जा सकता है, उन्हें पारदर्शी कहते हैं। कांच, जल, वायु तथा कुछ प्लास्टिक पारदर्शी पदार्थों के उदाहरण है। प्राय दुकानदार बिस्कुट, मिठाइयाँ तथा अन्य खाद्य पदार्थों को कांच अथवा प्लास्टिक के पारदर्शी पात्रों में ही रखना अधिक पसंद करते हैं, ताकि खरीदार इन चीजों को आसानी से देख सके और वो आसानी से चयन कर सके कि उसे क्या चीज खरीदनी है। चित्र में दुकान में रखी पारदर्शी बोतलों को दर्शाया गया है, जिससे खरीदार आसानी से समय की बचत करते हुए चीजों को देखकर खरीद सकता है। इसके विपरीत कुछ ऐसे पदार्थ भी हैं जिनसे होकर आप वस्तुओं को नहीं देख सकते। इन पदार्थों को अपारदर्शी कहते हैं। आप यह नहीं बता सकते कि बंद लकड़ी के बॉक्स, गत्ते के डिब्बे अथवा धातु के पात्र के भीतर क्या रखा है। लकड़ी, गत्ता तथा धातुएँ अपारदर्शी पदार्थों के उदाहरण है। क्या अब हम यह समझ सकते हैं कि हम बिना किसी भ्रांति के सभी पदार्थों एवं वस्तुओं को पारदर्शी अथवा अपारदर्शी समूह में अंकित कर सकते हैं? आइए एक अन्य क्रियाकलाप द्वारा जानने की कोशिश करें। कागज की एक शीट लेंगे, इससे होकर किसी प्रदीप्त बल्ब को देखेंगे। इस संबंध में अपने प्रेक्षण को नोट करेंगे और कागज की शीट के बीच में दो तीन बूंद खाने का तेल या मक्खन डालकर इसे फैलाएँगे। कागज के उस भाग से जहाँ तेल फैलता है, प्रदीप्त बल्ब को दोबारा ध्यान से देखेंगे। अब आप क्या देखते हैं? क्या आप यह पाते हैं कि हम बल्ब पहले की अपेक्षा अधिक स्पष्ट दिखाई देता है? परंतु क्या आप इस चिकने कागज से होकर प्रत्येक वस्तु को पूर्णतः स्पष्ट देख सकते हैं? कदाचित नहीं। ऐसे पदार्थों जिनसे होकर वस्तुओं को देख तो सकते हैं परंतु बहुत स्पष्ट नहीं देखा जा सकता, उन्हें पारभासी कहते हैं। कागज पर लगे उस तेलीय धब्बे को याद करिए जिनका उपयोग हमने खाद्य पदार्थों का वसा के परीक्षण करने में किया था। वह भी पारभासी ही था। क्या आप पारभासी पदार्थों के कुछ और उदाहरणों को सोच विचार कर सकते हैं? अतः हम पदार्थों को अपारदर्शी, पारदर्शी तथा पारभासी के रूप में समूहों में बांट सकते हैं। विद्यार्थी बुजो द्वारा मुखावरण पर अपारदर्शी, पारदर्शी तथा पारभासी वस्तुओं को प्रयोग द्वारा चित्रित किया गया है, जिसमें विद्यार्थी का चित्र दिखाई नहीं दे रहा है वो पारदर्शी वस्तु नहीं है, वो अपारदर्शी वस्तु है। जिसमें विद्यार्थी का चेहरा पूर्णतया स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा है वो पारभासी वस्तु है। उसी प्रकार से विद्यार्थी का चित्र जिसमें पूर्णतया स्पष्ट दिखाई दे रहा है वो पारदर्शी वस्तु है।
हमने यह सीख लिया कि पदार्थों की अपनी अपनी भिन्न दिखावट होती है तथा इनके जल अथवा अन्य द्रवों में मिश्रित होने के ढंग भिन्न भिन्न होते हैं। वे जल में तैर अथवा डूब सकते हैं अथवा पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी हो सकते हैं। पदार्थों का समूहन उनके गुणों में समानताओं अथवा विभिन्नताओं के आधार पर किया जा सकता है। हमें पदार्थों को समूह में रखने की आवश्यकता क्यों पड़ती है? दैनिक जीवन में हम प्राय पदार्थों का समूहन अपनी सुविधा के लिए करते हैं। घर में हम अपनी वस्तुओं का भंडारण सामान्यतः इस प्रकार करते हैं कि एक जैसी वस्तुएँ एक साथ रखी हो। इस प्रकार की व्यवस्था द्वारा हम आसानी से उनका पता लगा सकते हैं। इसी प्रकार कोई पंसारी प्राय सभी प्रकार के बिस्कुटों को अपनी दुकान के एक कोने में रखता है, सभी साबुनों को अन्य स्थान पर, जबकि अनाज तथा दालों का भंडारण किसी अन्य स्थान पर करता है। इस प्रकार के समूहन के लाभप्रद होने का एक दूसरा कारण भी है। पदार्थों को इस प्रकार समूह में बांटकर उनके गुणों का अध्ययन तथा इन गुणों में किन्हीं भी पैटर्नों का अवलोकन करना सुविधाजनक बन जाता है। इसके विषय में और अधिक अध्ययन हम उच्च कक्षाओं में करेंगे। इस प्रकार हमने पाठ में पढ़ा कि किस प्रकार वस्तुओं को अलग अलग प्रकार से वर्गीकृत कर सकते हैं और विभिन्न पदार्थों के गुणों को हमने समझने की कोशिश करी। आज के अध्ययन बिंदु पर आधारित गृह कार्य प्रश्न इस प्रकार है। पहला, पदार्थों के विभिन्न गुणों को उदाहरण सहित समझाइए। पहला, दिखावट, दूसरा, कठोरता और तीसरा, विलयता। दूसरा प्रश्न, पारदर्शी व अपारदर्शी पदार्थों में क्या अंतर है, समझाइए। विद्यार्थियों से अनुरोध है इन प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखें। धन्यवाद।